आज मैं आपको इस वीडियो में हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए इस साल यानी कि सेशन 2024 और 25 में नई naitik shiksha की जो किताब लगवाई है, इस नई naitik shiksha की किताब से सातवें पाठ के question answer करवाऊंगा। इससे पहले सभी छह पाठों के question answer मैं करवा चुका हूं। अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी है और देखना चाहते हैं तो सभी वीडियोज़ आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब सातवें पाठ के question answer देखते हैं। सभी question answer मैंने यहाँ पर तैयार कर रखे हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं बारहवीं कक्षा के लिए हैं, naitik shiksha के question answer हैं, सातवें पाठ के question answer हैं और सातवें पाठ का नाम है खेती से अर्जित गौरव और समृद्धि। पहला क्वेश्चन देखें, रघुराज का जन्म कहाँ हुआ, उन्होंने कौन सा व्यवसाय अपनाया? आंसर देखें, रघुराज का जन्म राजस्थान के अजमेर जिले में हुआ। उसने अपनी तीन तीन सरकारियाँ सरकारी नौकरियां छोड़कर खेतीबाड़ी का व्यवसाय अपनाया, यानी कि राजस्थान के अजमेर में जन्म हुआ था और तीन तीन सरकारी नौकरी छोड़ने के बाद उसने खेतीबाड़ी का व्यवसाय अपनाया था। अगला क्वेश्चन है, अंजलि ने किस वर्ष में, किस विषय में, वर्ष नहीं यहाँ पर आएगा, विषय में, किस विषय में और कब एमबीए की परीक्षा पास की? आंसर देखें, अंजलि ने 2007 में इंटरनेशनल बिजनेस, यानी कि ये विषय है इंटरनेशनल बिजनेस, इस विषय में एमबीए की परीक्षा पास की। एमबीए की फुल फॉर्म होती है मास्टर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। तीसरा क्वेश्चन देखें, तीसरा क्वेश्चन है, खेतीबाड़ी के कार्य में अंजलि सालाना कितने रुपए तक का व्यापार करती है, यानी कि सालाना जो है अंजलि खेतीबाड़ी से कितने रुपए कमाती है? तो आंसर है, खेतीबाड़ी के कार्य में अंजलि करीब चार करोड़ रुपए सालाना तक का व्यापार कर रही है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, खेती करने के अतिरिक्त रघुराज का अन्य व्यवसाय क्या है? आंसर देखें, खेतीबाड़ी के अतिरिक्त रघुराज डेयरी फार्म का भी व्यवसाय करता है, यानी कि खेती के अलावा जो है डेयरी फार्म भी है उसका। उसके पास तेईस किस्म की गायें और भैंसें हैं, यानी कि तेईस किस्म की अलग अलग गायें और भैंसें हैं उसके पास, जिनके दूध को वह बड़ी डेयरी में बेचता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, अंजलि का बचपन कैसा बीता? आंसर देखें, अंजलि का जन्म केरल में हुआ था। उसका बचपन केरल की पहाड़ियों और खेतों में बीता। जब वे पाँच साल की थी तभी उनके पिता का निधन हो गया था। उनकी माँ तथा भाई ने उन्हें पाल पोस कर बड़ा किया।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सिक्स, रघुराज ने नया व्यवसाय कैसे आरंभ किया, यानी कि कैसे नया व्यवसाय शुरू किया। आंसर देखें, रघुराज ने तीन सरकारी नौकरियों को छोड़कर खेती को अपना व्यवसाय बनाया, यानी कि तीन नो, सरकारी नौकरियां छोड़ने के बाद उसने खेती को अपनाया था। उसके इस फैसले पर समाज के लोगों ने उन्हें ताने दिए, यानी कि समाज ने उसको ताने दिए। उनके परिवार के लोगों ने उसका साथ छोड़ दिया। परंपरागत खेती में कुछ नया सीखने के लिए वह सात साल पहले महाराष्ट्र गए, यानी कि जो परंपरा परंपरागत खेती है उसमें कुछ नया सीखने के लिए वो महाराष्ट्र गया। वहाँ उन्होंने खेती की बारीकियाँ सीखी, यानी कि खेती से संबंधित जो है ज़रूरी जानकारियाँ बारीकी जो है उसने सीखी और फिर इजरायली मल्टी क्रॉप पद्धति से अपने गांव की 26 एकड़ भूमि में सोयाबीन की खेती शुरू की। और जो है इजरायली मल्टी क्रॉप पद्धति यानी कि इस टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए उसने अपने गांव की 26 एकड़ ज़मीन पर सोयाबीन की खेती शुरू की। उसके बाद एमसीक्यू वाले क्वेश्चन है, एक एक नंबर वाले। पहला क्वेश्चन है, अंजलि ने किस वर्ष बीएससी की परीक्षा पास की, यानी कि बीएससी कब की थी? 2003 में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, एमबीए करने के बाद अंजलि ने कितने साल तक क्लिनिकल रिसर्च इंडस्ट्री में नौकरी की, यानी कि एमबीए करने के बाद कितने साल नौकरी की? 15 साल। रघुराज सोलंकी ने किस पद्धति से सोयाबीन की खेती शुरू की? तो आंसर है इजरायली मल्टीक्रॉप पद्धति के द्वारा। चौथा क्वेश्चन है, परंपरागत खेती में कुछ नया सीखने के लिए रघुराज सोलंकी कहाँ गया था? महाराष्ट्र गया था। रघुराज सोलंकी ने कितनी बार सरकारी नौकरियां छोड़ी? तीन बार। अगला क्वेश्चन है, रघुराज सोलंकी की डेयरी में कितने किस्म की गायें व भैंसें हैं? तो तेईस किस्म की। उसके बाद है रिक्त स्थान भरो, फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, रघुराज सोलंकी ने पहली बार सोयाबीन की खेती पर चार लाख खर्च किए। उसके बाद रघुराज सोलंकी का निकट भविष्य में वेजिटेबल हार्वेस्टिंग कंपनी शुरू करने की योजना है। तीसरा है उसके बाद रघुराज सोलंकी वर्तमान में डेयरी फर्म भी चलाता है। उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, अंजलि पटेल का जन्म केरल राज्य में हुआ था। उसके बाद है, अंजलि को शुरू से ही किसान बनने में ज़्यादा रुचि थी। तो ये थे आपके नई naitik shiksha की किताब से बारहवीं कक्षा के सातवें पाठ के question answer. वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर लें ताकि जब नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।